जोतिर अदित्य सिंद्या जी, प्रियंका जी, राज बबबर जी, अजय लल्लू जी, स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट नेता, कैंडिडेट्स, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार. दोजार चौदा में, नरेंद्र मोदी ने तीन वाइदे किये थे, तीन वाइदे किये थे, युवाओ को, हर साल दो करोड युवाओ को रोजगार देने का वाइदे, जहां भी जाते थे, युवाओ को रोजगार देने के बात करते थे, किसानों से कहा किसानों से कहा कर्जा माफ करूंगा किसानों से कहा कर्जा माफ करूंगा और हिंदुस्ताइन के हर व्यक्ति से कहा मुझे प्रधान मंत्री बना दो और मैं हर बैंक अकाउंट में पंद्रा लाख रुपए डाल दूँगा भाईों और बेहनों आपको पंद्रा लाख रुपए मिल गए मिले कोई यहां है जिसको पंद्रा लाख बैंक अकाउंट में मिला हो तो नरेंद्र मोधी जी ने 15 लाख रुपय का जूट बोला कहा हर बैंक अकाउंट पे 15 लाख मैंने ये बात पकड़ ली मैंने ये बात पकड़ ली मैंने का देखो पता लगाते हैं हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में कितना पैसा डाला जा सकता है जोकिदार ने साड़े तीन लाख करोड रुपय 15 लोगों के बैंक अकाउंट में डाला मैंने सोचा मैं पता लगाता हूँ हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में कितना पैसा सरकार डाल सकती है तो पाँच महीने पहले मैंने कॉंग्रेस के एकॉनोमिस को फिंक टैंक को बुलाया उपिस में बुलाया उनसे सवाल पूछा मैंने उनसे का देखिए लंबा भाशन नहीं सुनना चाहता मैं मुझे थियरी मत देना बड़े आकड़े मत देना मुझे आपसे एक नंबर चाहिए उन्होंने पूछा कौन सा नंबर मैंने का नरेंडर मोदी ने पंरालाग बोला था जूट था मुझे आप सच्चा नंबर दो हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार कितना पैसा डाल सकती है एक शर्थ है हिंदुस्तान की अर्ध विवस्ता नश्ट नहीं करनी है नोट बंदी जैसा काम नहीं करना है आप जाईए दुनिया के सबसे बहतर एकॉनमिस से पूछिए जिस से आपको पूछना है पूछिए मगर तीन चार महीने बाद आप मुझे कागस पे एक नंबर दीजिए कुछी दिन पहले वापिस आए कागस पे एक नंबर लिखके दिया बहतर हजार रुपे बहतर हजार रुपे यह आपने पोस्टर पे लिखा हुआ है बहतर हजार रुपे यह न्याए है बहतर हजार रुपे एक साल के तीन लाख साथ हजार रुपे पाँच साल के कॉंग्रेस पार्टी ने निन्ने लिया है कि हिंदुस्तान के सबसे गरीब सबसे कमजोर 20 प्रतिशद लोगों के बैंक अकाउंट में हर साल 72 हजार रुपे हम डालेंगे 25 करोर लोगों को इस पैसे का फाइदा मिलेगा 5 करोर लोगों के बैंक अकाउंट में हर महीने पैसे जाएगा साल का 72 हजार 5 साल का 3,6,000 बाहियों और बैंओ यह सचाई है 3,6,000 रुपे 5 करोर लोगों को कॉंग्रिस पार्टी दे सकती है 15,000 नहीं दे सकती है मैं आपको यहाँ जूट नहीं बोलूँगा मैं आपको यह नहीं कहूँगा प्रियांक जी ने अभी शुरुवात में बोला कि जहां भी देखो नरेंद्र मोदी जी की पब्लिसिटी होती टीवी चालू करो नरेंद्र मोदी रेडियो चालू करो नरेंद्र मोदी सर्क पे चलो नरेंद्र मोदी इतनी पब्लिसिटी का पैसा कहा से आता है आप टीवी पे 30 सेकंड के लिए लाकों रुपए लगते हैं अकबार में लाकों रुपए लगते हैं ये देश में हर रोज जो नरेंदर मोदी की फोटो आ रही है इनका चेहरा आ रहा है इसका पैसा कौन दे रहा है नरेंदर मोदी की जेब से तो नहीं आ रहा ना तो ये पैसा कहां से आ रहा है आपने कभी सोचा कि करोरों रुपए की पब्लिसिटी पैसा कहां से आ रहा है मैं आपको बताता हूँ भाई और बैनों नरेंद्र मोदी ने आपका पैसा चोरी करके लाखों करोर रुपए चोरी करके इन चोरों को दिया है नीरब मोदी 35,000 करोर रुपए विजय मालिया 10,000 करोर रुपए ललित मोदी मेहूल चौकसी अनिल अम्बानी लाखों करोर रुपए आपका पैसा छीन कर इनको दिया गया है पहले नारा हुआ करता था अच्छे दिन आएंगे याद है मोदी जी कहते थे अच्छे दिन जनता कहती थी आएंगे बुरे दिन आगए ना अब नया नारा सुनो चोकिदार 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 पाँच साल में अच्छे दिन से चोकिदार चोर है तक पहुँच गए अब पाँच साल अन्याई किया पंच साल अन्याई किया आपको याद होगा UPA की सरकार थी उत्तर प्रदेश के किसान हमारे पास आए आपने हम से सवाल पूछा आपने का देखिए ये अरब पती लोग हैं इनके लिए बैंक के सामने लाल कालीन लगती है हम जाते हैं बैंक के पास बैंक में जाते हैं हमें कहते हैं बैया तुम यहां से परे हो जाओ तुमारे उपर करजा है आपने हमें कहा कि किसान का करजा माफ करके दीजिए दस दिन के अंदर 72 हजार करोर रुपे हिंदुस्तान के किसान का हमने माफ करके दे दिया दस दिन के अंदर मध्यप्रदेश राजिस्तान 36 गर में चुना हुआ मैंने ऐसी मीटिंग में वहां कहा देखिए दस दिन के अंदर मध्यप्रदेश राजिस्तान 36 गर के किसान का करजा माफ हो जाएगा कुछ भी हो जाए Congress Party जीतेगी 10 दिन के अंदर हो जाएगा भाई और बेहनों 10 दिन नहीं लगे 2 दिन के अंदर हमें करजा माफ कर दिया सबका हम नहाई योजना की बात करते है नरेंद्र मोधी जी कहते है पैसा कहां से आएगा कहते है Middle Class से आएगा मद्यम वर्ज के आएगा मैं बताना चाहता हूँ Middle Class से नहीं आएगा Congress Party income tax को नहीं बढ़ाएगी मगर अनिल अमबानी के जेब से आएगा महुल चोक्सी नीरा मोधी उनके जेब से आएगा और आपके जेब में जाएगा नरेंद्र मोधी ने दो करोड युवाओं को रोजगार देने की बात की यहाँ कोई है जिसको नरेंद्र मोधी ने रोजगार दिया अच्छा एक और सवाल यहाँ कोई किसान है जिसके खेत में रात को अवारा पशू नहीं आया हो एक है यहाँ पे अभी हमने देखा हेलिकॉप्टर से खेतों में हवारा पशू घूम रहे है बरबात कर दिया है नरेंद्र मोधी ने हिंदुस्तान के किसानों को वो उनकी चौकीदारी कर रहा है अनी लंबानी की मेहल चोकसी की निरभ मोधी का की अच्छा एक सवाल आपने किसान के घर के सामने कभी चौकीदार देखा है कभी जिन्दगी में आपने चौकीदार के घर के सामने किसान देखा बेरोजगार युवा के सामने घर के सामने देखा चोटे दुकानदार के सामने चौकीदार देखा अच्छा अने लंबानी के घर के सामने कितने चोकिदार है मेहुल चोकसी निरव मोदी चोकिदार को तो इन लोगों को इन लोगों के घर के सामने होते है लाकों करोनो रुपए चोरी की है इसलिए चोकिदार की जरुवत होती है तो ये नरेंद मोदी आपको नोट बंदी में खड़ा करता है आपसे कहता है काले धन के खिलाफ लड़ाई काले धन के खिलाफ लड़ाई अच्छा भईया एक बात बताओ नोट बंदी के समने नोट बंदी के समय लाइन में काले धन वाले खड़े थे क्या अनियमानी खड़ा था लाइन में मै maravil चोक्सी नीरव मोदी खड़े थे क्या हिंदुस्तान के इमानदार लोग थे किसां थे, मज़़ोर थे, चोटे दुकानदार थे ये लोग खड़े थे आपके जेव में से पैसा निकाल कर चोड़ों के जेब में पैसा डाला है नरंद्र मोधी को दो करोड युगाओं को रोजगार देनी बात की जुट बोला मैं आपको सचा ही बताता हूँ 22 लाग सरकारी नौकरियां खाली पड़ी है 45 साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी आज है मगर 22 लाग सरकारी नौकरियां खाली पड़ी है मैं आपको स्टेज से कह रहा हूँ एक साल के अंदर 22 लाग नौकरियां हम भर देंगे आपके लिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि 10 लाग युवाओं को पंचा है तो मैं रोजगार दिया जा सकता है यह सचा ही है 10 लाग युवाओं को हम रोजगार दिलवा देंगे मगर मैं आपको स्टेज से 2 करोड युवाओं को रोजगार देने की बात नहीं करूँगा 15 लाग की बात नहीं करूँगा 3 लाग 60 लाग की करूँगा आप दिन बार काम करो उत्तर प्रदेश का किसान काम करे अपना खून पसीना दे और फाइदा उनको मिले दो हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं एक हिंदुस्तान अने लंबानी जैसे लोगों का नरेंद्र मोदी जैसे लोगों का प्राइवेट हवाई जहाज में उड़ते हैं जो भी उनको चाहिए मिलता है बच्चों को कॉलिज उनिवर्सिटी बेजना होता है बहतर से बहतर कॉलिज में भेज देते हैं लाखों रुपे देते हैं कोई फरक नहीं पड़ता है परिवार में कोई बिमार होता है MRI की जरुवत होती है कैट स्कैन की जरुवत होती है लाखों रुपे देते हैं किसी को कैंसर होता है दिल का दोरा होता है एकदम लाखों रुपे देते हैं मगर आप अपने बच्चों को कॉलिज उनिवर्सिटी बेजना चाहो तो नहीं बेज सकते पहले लाकों रुपए निकाल कर उन्हीं चोरों को दो आपके परिवार में कोई बिमार होता है इलाज की जरुवत होती है लाकों रुपए दो उन्हीं चोरों को दो पूरा पूरा उनका स्कूल उनके, कॉलेज उनके युनिवर्सिटी उनके हस्पताल उनके आप लोग भीमा देते हो उत्तर प्रदेश का किसान भीमा देता है नुकसान होता है आपका ही पैसा आपको वापिस नहीं मिलता हिंदुस्तान के डिस्ट्रिक्स बाट रखे है अने लंबारी को 10-15 डिस्ट्रिक्ट रे रखे है बीमा का काम तुम यहां करोगे और कोई नहीं कर सकता यह लोग 15 डिस्ट्रिक्ट अदानी जी यह आपके है यहां बीमा का काम आप करोगे भाईयों और बहनों 10,000 करोड रुपे हिंदुस्तान के किसानों का पैसा बीमा का पैसा इन लोगों ने आप से चोरी करके लिया है और जब आंदी आती है तुफान आता है आप बीमा मांगते हो बीमा का पैसा मांगते हो आपको कहते हो नहीं भीया आपको नहीं मिलने वाला आप कौन हो हम दो हिंदुस्तान नहीं बनने देंगे एक हंदुस्तान होगा अगर 3,50,000 करूर रुपय उनका करजा माफ होगा तो फिर किसानों का भी करजा माफ होगा हम नहाओ की बात कर रहे हैं आप चाहते हो कि किसान का करजा माफ ना हो तो फिर आप हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों का कर्जा माफ मत करो अगर आप उनका नहीं माफ करोगे तो फिर हम किसान कर्जा माफी नहीं मांगेगे मगर अगर आप उनका लाकों करों रुपे माफ कर सकते हो तो फिर हम किसानों का भी लाकों करोर रुपे माफ करेंगे आप देखिए आप देखिए नीरभ मोदी 35,000 करोर रुपे लेके भाग गया उसको जेल हुई? अनिलम्मानी 45,000 करोर रुपे करजा है जेल में है? नए अब किसान 20,000 रुपे का लोन लेता है 30,000 रुपे का लोन लेता है वापस नहीं दे पाता है उसकी जेल होती है जेल जाता है तो आप मुझे बताईए हिंदुस्तान के अरब पती करजे के लिए जेल नहीं जाते मगर हिंदुस्तान के लाकों गरीब किसान 20,000 रुपए के लिए जेल जाते हैं क्या यह आपको सही लगता है क्या यह आपको ठीक लगता है हमने मैनिफेस्टों में साफ लिख दिया है 2019 के चुनाओं के बाद हिंदुस्तान का कोई भी किसान कर्जे के मामले में जेल में नहीं डाला जा सकेगा अब किसान को जेल में डालवाना है तो पहले अने लब मानी को जेल में डालो मीरा मोधी को जेल में डालो विजया मालिया को वापस लाओ जेल में डालो हम आपके दिल से डर मिटाना चाहते हैं करजे का डर हो बविश्य का डर हो हम हिंदुस्तान के किसान के दिल से उसको बिटाना चाहते हैं हम आपको बताना चाहते हैं कि आप इस देश की शान हो आप इस देश की शक्ती हो और आप इस देश को बनाते हो आपके बिना ये देश नहीं चल सकता है ये मेसेज हम आपको देना चाहते हैं और इसी लिए हमने निंडे लिया है कि जैसे पहले रेलवे बजट हुआ करता था दो बजट पेश हुए करते थे एक नैशनल बजट होता था और दूसरा रेलवे बजट होता था वैसे ही 2019 में एक नैशनल बजट होगा और दूसरा किसानों का बजट होगा उसमें देश के सब किसानों को पता लग जाएगा इस साल हिंदुस्तान की सरकार किसानों को क्या देने जारी है कितना कर्जा माफ होगा कितनी MSP बढ़ाई जाएगी कितना बोनस मिलेगा पूरा पूरा आपको साल के शुरुआत में ही हम बता देंगे आप प्लानिंग कर पाओगे और आपको साफ पता लग जाएगा कि हिंदुस्तान की सरकार किसान के लिए क्या करने जारी है मद्यप्रदेश राजिस्तान 36 गड़ इन प्रदेशों में हमने किसानों के लिए काम शुरू कर दिया है थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहता हूँ और मेरा सपना है कि एक दिन ये काम उत्तर प्रदेश में भी शुरू हो हमने तीनों चीफ मिनेस्टर से कहा है कि इन प्रदेशों में हर डिस्ट्रिक्ट में फूड प्रोसेसिंग यूनिट लगना चाहिए जहां आलू उखता है वहाँ चिप्स का एक चिप्स बनाने की फैक्ट रहे जहां टमाटर उखता है वहाँ टमाटो केचप बनानी की फैक्ट जाल बिचा रहे हैं हम मध्यप्रदेश 34 गर राजिस्तान में फूड प्रोसेसिंग यूनिट की जाल बिचा रहे हैं सीधा जागे किसान फैक्टरी में अपना माल बेचेगा आलू बेचेगा टमाटर बेचेगा अब आप देखिए यहाँ बीजेपी की सरकार दो साल हो गए मैंने अवारा पशू की बात की जो आपका था आपसे छीना जा रहा है नोट बंदी की गई आलू के किसान के लिए उत्तर प्रदेश में इन लोगों ने क्या किया मुझे बताओ मुझे एक बात बता दो कर्जा माफी की बात की थी यहाँ कर्जा माफी का फाइदा मिला आपको किसे को मिला पैसा नहीं तो देखिए जैसे ही 2009 पे कॉंग्रेस पार्टी जीतेगी हमने किसान बजट की बात की हर साल हम MSP आपके लिए बढ़ाएंगे हर साल जैसे हम पहले बढ़ाते थे वैसे हम MSP को बढ़ाएंगे और नियाई योजना का फाइदा आप ये बद भूलिए नियाई योजना का फाइदा उत्तर प्रदेश के किसान को गरीब को सबसे ज़ादा मिलेगा 72,000 रुपे सीधे आपके बैंक अकाउंट में यहां बहुत पुर्श बैटे हैं एक बात शाहिद आपको अच्छी ना लगे मगर पैसा सीधा महिलाओं के बैंक अकाउंट में जाएगा पाच करोण महिलाओं के बैंक अकाउंट में जाने वाला है आखरी बात मैं युवा उकले करना चाहता हूँ नरेंद्र मोधी जी ने मेक इल इंडिया की बात की स्टार्ट अप इंडिया की बात की पूरे देश में युवा बिजनस खोलना चाहता है उत्तर प्रदेश में कोई भी युवा आगरा में कोई भी युवा बिजनस चालू करना चाता है तो उसे सरकारी डिपार्टमेंट में जाके पर्मिशन लेनी पड़ती है अलग-अलग डिपार्टमेंट में जाना पड़ता है हर डिपार्टमेंट में पर्मिशन मागनी पड़ती है और आप जानते हो उत्तर प्रदेश के हर डिपार्टमेंट में रिश्वत देनी पड़ती है इसलिए हमने कहा है कि 2019 के बाद किसी भी युवा को बिजनस खोलने के लिए कोई पर्मिशन लेनी की ज़रूरत ने किसी से पर्मिशन लेनी की ज़रूरत ने आप अपना बिजनस चालू करो तीन साल तीन साल आप बिजनस चालू करो बिजनस चलाओ जब आपका बिजनस मजबूत हो जाएगा तीन साल बाद आप जाके पर्मिशन लेना और बैंक लोन कॉंगरेस पार्टी अने लंबानी जैसे लोगों को नहीं देगी बैंक लोन, कॉंग्रेस पार्टी उन्हीं को देगी जो उत्तर प्रदेश के लिए, हिंदुस्तान के लिए रोजगार पैदा कर रहे है उन्हीं युवाओं को देगी जो बिजनस चालू करके रोजगार पैदा कर रहे है विचारधारा की लड़ाई है एक तरफ नफरत, बीजेपी, नरेंद्र मोदी दूसरी तरफ भाईचारा प्यार और कॉंग्रेस पार्टी जीत कॉंग्रेस पार्टी की होने वाली है सरकार कॉंग्रेस पार्टी की बनने जारी है और मैं कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता हूं से कहता हूं सबसे पहले आपका धन्यवाद करता हो कि कॉंग्रेस पार्टी के लिए आप रोज लड़ते हो पोलिंग बूत में लड़ते हो, सड़कों में लड़ते हो, गाउं में लड़ते हो, शेरों में लड़ते हो तो आपका दिल से धन्यवाद अब यहाँ आज जो नियाई योजना है उसकी यात्रा चालू हो रही है पूरे प्रदेश में मैसिज जाएगा कि कॉंग्रेस पाटी पांच करोड लोगों को 72 हजार रुपए हर साल देने जा रही है तो मैं कारेकरता से कहता हूँ आप पोलिंग बूत पे लड़िये कॉंग्रेस की विचारधारा की बात कीजिए बीजेपी के जो जूटे वाइदे है दो करोड युवाओं को रोजगार देने का वाइदा पंद्रा लाग का वाइदा किसानों को सही दाम देने का वाइदा बरस्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ने का बाइदा उसके बारे हमाँ आप उत्तर पदेश की जनता को बताईए और यहां राज बबर जी को चुनाव जिताईए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैद